Kwality hospitality Ltd जो कि इनकॉर्पोरेटेड है with authorised capital of rupees ten lakh और ये वन लाख शेयर्स में डिवाइडेड है, हर शेयर रुपीज़ टेन का है। मगर कंपनी ने इशू किए हैं केवल fifty thousand shares for subscription. Company rupees four ले रही है ऑन एप्लीकेशन, रुपीज़ थ्री ले रही है ऑन अलॉटमेंट और बैलेंस वो लेगी on first and final call, जो कि निकल कर आएगा बच्चों रुपीज़ थ्री पर शेयर। कंपनी का जो इशू है वो फुली सब्सक्राइब्ड हो गया और कंपनी को सारा पैसा मिल भी गया, except first and final call on four thousand shares. In four thousand shares को कंपनी ने फॉरफीट भी कर लिया। बाद में कंपनी ने half of the forfeit shares को रीइशू कर दिया एज फुली पेड अप और रुपीज फोर थाउजेंड जो है वो कैपिटल रिजर्व में ट्रांसफर कर दिए। आपसे कहा गया है जर्नल एंट्री पास करिए फॉर रीइशू ऑफ शेयर्स। ठीक है बच्चों, तो बच्चों रीइशू ऑफ शेयर्स की एंट्री पास करने से पहले ये जानना जरूरी है कि शेयर्स को कितने अमाउंट पे रीइशू किया गया है, या ये कहिए कि शेयर्स को कैसे रीइशू किया गया है। अभी हमें ये भी नहीं पता है कि उन्हें पार पे रीइशू किया गया है, प्रीमियम पे या डिस्काउंट पे। तो आइए पहले ये जान लेते हैं कि इन फॉरफिट शेयर्स को रीइशू कैसे किया गया है, तभी हम रीइशू की एंट्री पास कर पाएंगे। तो बच्चों फॉरफिटेड अमाउंट पर शेयर है रुपीज़ सेवन, क्योंकि एप्लीकेशन के रुपीज़ फोर और फर्स्ट एंड फाइनल कॉल के रुपीज़ थ्री, सॉरी एप्लीकेशन के रुपीज़ फोर और अलॉटमेंट के रुपीज़ थ्री इन शेयर्स पे मिल चुके हैं, यानी ये फॉरफिटेड अमाउंट पर शेयर है rupees seven. First and final call के रुपीज़ थ्री नहीं मिले थे कंपनी को, लेकिन उससे पहले के दोनों पैसे मिल चुके हैं। अब आपको टोटल गेन बता रखा है on the reissue of two thousand shares, क्योंकि फॉरफिट किए थे कंपनी ने फोर थाउजेंड शेयर्स, लेकिन रीइशू किए थे केवल टू थाउजेंड शेयर्स। इनका आपको गेन पता है जो कैपिटल रिजर्व में ट्रांसफर किया गया था वो था रुपीज़ फोर थाउजेंड। इसको टू थाउजेंड से डिवाइड कर दीजिए, आपका गेन पर शेयर आ गया रुपीज़ टू। इसका मतलब कंपनी ने इनके रीइशू पे डिस्काउंट दिया होगा पर शेयर रुपीज़ फाइव का, क्योंकि आमतौर पे हम गेन पर शेयर निकालने के लिए फॉरफिट अमाउंट पर शेयर में से डिस्काउंट पर शेयर को माइनस करते हैं, मगर इस बार आपको गेन पता है, फॉरफिटेड अमाउंट पता है, तो फॉरफिटेड अमाउंट में से गेन को हटा दीजिए, आपको डिस्काउंट पर शेयर मिल गया रुपीज़ फाइव। यानी कि ये शेयर्स जो है रुपीज़ फाइव पर शेयर के डिस्काउंट पे रीइशू किए गए थे। अब हम बता सकते हैं बच्चों कि इन शेयर्स को रीइशू कैसे किया गया होगा बाय द कंपनी। और बच्चों इस क्वेश्चन में मैं आप लोगों के लिए सिर्फ रीइशू की नहीं फॉरफीचर की एंट्री भी करके दिखा रहा हूं ताकि आपको इस क्वेश्चन की अच्छी खासी प्रैक्टिस हो जाए। तो जब इन शेयर्स को फॉरफिट किया जाएगा तो कंपनी का जो शेयर कैपिटल है वो डेबिट हो जाएगा शेयर की कॉल्ड अप वैल्यू से और शेयर फुली कॉल्ड अप है, ये बात ध्यान रखिएगा। Calls in arrear account credit हो जाएगा, इसमें फर्स्ट एंड फाइनल कॉल का पैसा आएगा जो नहीं मिला है, और फॉरफिट शेयर अकाउंट क्रेडिट होगा, इसमें वो अमाउंट होगा जो इन शेयर्स पे कंपनी को मिल चुका है और कंपनी ने फॉरफिट करके अपने पास ही रख लिया है। फोर थाउजेंड शेयर से इंटू टेन करेंगे फोर्टी थाउजेंड आ जाएगा, अरियर आएगा four thousand into three twelve thousand और फॉरफिट शेयर में आएगा four thousand into seven twenty eight thousand. अब करते हैं बच्चों इनके रीइशू की एंट्री। याद रखिएगा रीइशू केवल टू थाउजेंड शेयर्स ही हुए हैं, तो रीइशू की एंट्री में बैंक आपको डेबिट करना है, और ये मैंने कंफर्म कर ही दिया था कि ये शेयर डिस्काउंट पे रीइशू हुए हैं, तो उस डिस्काउंट को फॉरफिट शेयर अकाउंट से ही कवर किया जाता है। ठीक है बच्चों, और शेयर कैपिटल अकाउंट री इशू के टाइम पे क्रेडिट कर दिया जाता है। शेयर को फुली पेड अप मान के री इशू किया है तो शेयर कैपिटल में तो आएगा two thousand into ten twenty thousand, discount में आ जाएगा यानी फॉरफिट शेयर में आ जाएगा two thousand into five ten thousand, और बैंक में आ जाएगा two thousand into five ten thousand. ये एंट्री हो गई बच्चों री इशू की। आप गेन की एंट्री भी देख लीजिए, गेन ऑन री इशू की। कंपनी को इन शेयर्स के री इशू पे जो फ़ायदा हुआ है वो कंपनी ट्रांसफ़र कर देती है कैपिटल रिजर्व में, और उसकी एंट्री होती है बच्चों forfeited shares account debit to capital reserve account, और अमाउंट हमें इसका पता ही था बच्चों फोर थाउजेंड। ठीक है बच्चों, आगे समझ में गेन पर शेयर निकालने के लिए मैंने टोटल जो गेन था यानी जो कैपिटल रिजर्व में ट्रांसफर किया था फोर थाउजेंड, उसको नंबर ऑफ शेयर रीइशूड से डिवाइड कर दिया, उससे मुझे गेन पर शेयर मिल गया। फिर गेन पर शेयर जो है उसको मैंने फॉरफिटेड अमाउंट पर शेयर से माइनस कर दिया। फॉरफिटेड अमाउंट पर शेयर ऐसे निकला था तीन, चार एप्लीकेशन के, तीन अलॉटमेंट के, यानी रुपीज़ सेवन। फिर मैंने फॉरफिटेड अमाउंट पर शेयर में से गेन पर शेयर को माइनस किया तो मुझे डिस्काउंट पर शेयर मिल गया, और डिस्काउंट पर शेयर जो है मिलने की हेल्प से हमने ये एंट्री बड़ी आसानी से कर ली। शेयर को फुली पेड अप मान के रीइशू किया था तो टू थाउजेंड इंटू टेन यानी ट्वेंटी थाउजेंड वो शेयर कैपिटल में क्रेडिट किया गया। जितना डिस्काउंट दिया वो फॉरफिट शेयर अकाउंट में डेबिट किया गया, जितने का बेचा उसको हमने बैंक अकाउंट में डेबिट किया। Two thousand into five, two thousand into five, ten thousand, ten thousand और two thousand into ten, twenty thousand. Clear बच्चों?